गुरु प्यारी साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. आप सब कैसे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आशा करती हूँ सतगुरु माता जी की कृपा से आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, लोहे की दुकान में अपने पिता के साथ काम कर रहे एक बालक ने अचानक ही अपने पिता से पूछा कि पिताजी, इस दुनिया में मनुष्य की क्या कीमत होती है? अब उस बालक के पिताजी अपने बेटे से ऐसा गंभीर सवाल सुनकर हैरान हो गए। फिर उन्होंने कहा कि बेटा, एक मनुष्य की कीमत आंकना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो तो अनमोल है। अब उस बालक ने अपने पिता से पूछा, पिताजी, क्या सभी मनुष्य उतने ही कीमती और महत्वपूर्ण होते हैं? तो पिताजी ने कहा कि बिल्कुल हाँ। अब वो बालक कुछ नहीं समझा, तो फिर उसने अपने पिता से सवाल किया, पिताजी, अगर सभी मनुष्य उतने ही कीमती हैं तो फिर इस दुनिया में कोई गरीब कोई अमीर क्यों होता है? किसी की इज्जत ज़्यादा और किसी की इज्जत कम क्यों होती है? अब अपने बेटे के मुंह से ये सवाल सुनकर पिताजी थोड़ी देर तक तो शांत रहे। फिर उन्होंने अपने बेटे से स्टोर रूम में पड़ा हुआ लोहे का एक रोड लाने को कहा। अब जैसे ही उनका बेटा रोड उठाकर लाया तो पिताजी ने अपने बेटे से पूछा, बेटा, इस रोड की क्या कीमत होगी? उस लड़के ने, उस बालक ने सोच कर कहा कि पिताजी दो सौ रुपये। अब पिताजी ने कहा कि अगर मैं इस रोड के बहुत छोटे छोटे से कील बना दूं तो इसकी क्या कीमत हो जाएगी? अब वो बालक कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, पिताजी, तब तो ये और ज़्यादा महंगा बिकेगा, लगभग एक हज़ार रुपये का। अब पिताजी ने कहा कि अगर मैं इस लोहे से घड़ी के बहुत सारे स्प्रिंग बना दूं तो? अब वो बालक कुछ देर तक गणना करता रहा और फिर एकदम से उत्साहित होकर बोला, पिताजी, तब तो इसकी कीमत बहुत ज़्यादा हो जाएगी। फिर पिताजी ने उसे समझाते हुए कहा, बेटा, ठीक इसी तरह मनुष्य की कीमत इसमें नहीं है कि वो अभी क्या है, बल्कि इसमें है कि वो अपने आप को क्या बना सकता है। वो बालक अपने पिता की बात को समझ चुका था। साध संगत जी, अक्सर हम अपनी सही कीमत आंकने में गलती कर देते हैं। हम अपने प्रेजेंट स्टेटस को देखकर हम अपने आप को वैल्यूलेस समझने लगते हैं, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि हम में अथाह शक्ति होती है। हमारा जीवन हमेशा संभावनाओं से भरा होता है। हमारे जीवन में कई बार स्थितियां अच्छी नहीं होती, पर इससे हमारी कीमत कम नहीं होती। मनुष्य के रूप में हमारा जन्म इस दुनिया में हुआ है, इसका ये मतलब है कि हम बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और इम्पोर्टेंट हैं। हमें सतगुरु ने बहुत अच्छा जीवन दिया है। हमें हमेशा अपने आप को इम्प्रूव करते रहना चाहिए और अपनी सही कीमत प्राप्त करने की दिशा में बढ़ते रहना चाहिए।
इसीलिए साध संगत जी, हर पल मनुष्य को मेहनत करते रहना चाहिए। और आज तो लोगों की स्थिति ऐसी हो गई है कि लोग सुविधा तो बहुत चाहते हैं, परंतु उसके लिए मेहनत नहीं करना चाहते। सुख तो भोगना चाहते हैं, परंतु उसके लिए परिश्रम करना नहीं चाहते। अधिकार तो चाहते हैं, कर्तव्य का ध्यान नहीं रखते। अब जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी तो लोग अपनी कार स्कूटर रखने के लिए अथवा बैठने के लिए वृक्षों की छांव ढूंढेंगे। अर्थात वृक्षों की छांव का लाभ तो लेना चाहते हैं, परंतु वृक्ष लगाना नहीं चाहते, क्योंकि उनमें उनको मेहनत करनी पड़ती है, उन्हें कष्ट होता है। संसार में ईश्वर का ये नियम है कि यदि आप कर्म नहीं करेंगे तो आपको फल भी नहीं मिलेगा। अगर आप फल चाहते हैं तो आपको कर्म करना ही पड़ेगा। इसीलिए हर पल मनुष्य को मेहनत करनी चाहिए, सभी की मदद भी करनी चाहिए, क्योंकि ये जो हवाएं हैं अगर ये मौसम की गर्मी को ख़त्म कर सकती हैं तो विश्वास कीजिए कि जो दुआएं होती हैं वो भी मुसीबत के पल को ख़त्म कर सकती हैं। जो मनुष्य का परिश्रम होता है वो मनुष्य की स्थिति को बदल सकता है। साध संगत जी, इस प्रकृति के तीन कड़वे नियम हैं जो बिल्कुल सच हैं। प्रकृति का पहला नियम है कि यदि खेत में बीज ना डाले जाएं तो कुदरत उसे घास फूस से भर देती है। ठीक उसी तरह अगर दिमाग में हमारे सकारात्मक विचार नहीं होंगे तो नकारात्मक विचार अपनी जगह बना लेते हैं। अब प्रकृति का दूसरा नियम होता है कि जिसके पास जो होता है वो वही बांटता है। सुखी सुख बांटता है, दुखी दुख बांटता है, ज्ञानी ज्ञान बांटता है और भ्रमित भ्रम बांटता है, और जो भयभीत होता है वो भय बांटता है। और इस प्रकृति का तीसरा नियम है कि आपको जीवन में जो भी मिले उसे पचाना सीखो, क्योंकि भोजन ना पचने पर रोग बढ़ते हैं, पैसा ना पचने पर दिखावा बढ़ता है, बात ना पचने पर चुगली बढ़ती है, प्रशंसा ना पचने पर अहंकार बढ़ता है, निंदा ना पचने पर दुश्मनी बढ़ती है, राज ना पचने पर खतरा बढ़ता है, दुख ना पचने पर निराशा बढ़ती है और सुख ना पचने पर पाप बढ़ता है। यही जीवन के सत्य हैं। इसीलिए साध संगत जी, हर पल मेहनत कीजिए, मौका मिले दूसरों की मदद कीजिए और अपने दिमाग में हमेशा सकारात्मक सोच लाइए। फिर मुलाकात होगी किसी नई साखी के साथ। तब तक के लिए Dhan nirankar ji.